हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए हरी मिर्च फ्राई की रेसिपी लेकर आई हूँ सिर्फ 2 मिनिट में ये हरी मिर्च बनकर रेडी हो जाती है और आप इसको हरी मिर्च की सबजी की तरह या फिर अचार की तरह कैसे भी खा सकते हैं कैसे इसको बनाना है मैं आपको सिखा देती हूँ तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने ली है मोटी वाली हरी मिर्च यह 200 ग्राम हरी मिर्च है जिसको मैंने अच्छे से दो कर पोश लिया और इसके बाद में इसकी डंडी को इस तरह से रिमूव करना है इसके बाद में इसको हम लेंट्वाइज इस तरह से कट कर लिए तो यहाँ पर सारी हरी मिर्च को मैंने इस तरह से लंबाई में कट कर लिया है अगर आपके पास मोटी वाली हरी मिर्च नहीं है तो आप पतली वाली हरी मिर्च भी ले सकते हैं मोटी वाली हरी मिर्च थोड़ी कम तीखी होती है और पतली वाली जादा तीखी होती है तो आईए बनाना शुरू करते हैं हरी मिर्च की सब्जी जिसके लिए मैंने लिए है कड़ाई इसमें मैंने 1 टेबल स्पून डाला है सरसों का तेल तो सरसे के तेल को अच्छे से गरम कर लीजिए और फिर इसमें एक चम्मच राई एड़ करने हैं हमें राई को हमें अच्छे से चटकने देना है जब यह अच्छे से चटकने लगे फूटने लगेगी उसके बाद ही हम इसमें बाकी के मसाले आड़ करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राई अच्छे से चिटकने लगी है तो इसमें आदी छोटी चम्मच हम एड़ करेंगे जीरा इसको भी अच्छे से बुन जाने दीजे इसके साथ हम इसमें दो पिंच हींग आट करेंगे हींग से भी हरी मिर्च का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है तो फ्लेम हमारी हाई है हाई फ्लेम पर ही हमने तड़का लगाया और इसमें हरी मिर्च आट कर दी तो इसको हम लगबग दो मिनट तक इस तरह से सौटे करें कलोंजी तो इससे भी हमारी हरी मिच का टेस्ट बहुत ही बढ़ी आएगा मिक्स कर लिया इसको भी मैंने अब आज को मैंने स्लो कर दिया है फ्लेम को स्लो करके इसमें एक सिडेर चम्मच सुखा धनिया डाला है दो से तीन चम्मच हम इसमे आट करेंगे सौफ का पाउडर सौफ मैंने लिया और उसको मैंने मिक्सी में पीस लिया दरदरा पीस लिया और उसको एट कर दिया तो फ्रेंट्स हमें सौफ अच्छी क्वांटिटी में आट करनी होती है साथी हम यहाँ पर एट करेंगे एक चोथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर एट करेंगा है हमें तो अगर आपकी मिर्च बहुत जादा तीखी नहीं है तभी एट करें वरना स्किप कर दें साथी हम इसमें नमक एट करेंगे बना रहें तो आप इसमें आदी छोटी चम्मच काला नमक और भढ़ा सकते हैं तो देखिए अच्छे से मैंने मसालो को मिक्स कर दिया फ्लेम को यहाँ पर मैंने लो मीडियम रखा है और इसको हम ढग देंगे दो मिनिट के लिए दो मिनिट के बाद में धकन मैंने हटा दिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं हरी मिर्च थोड़ी सी सिख चुकी है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है डार्क हो चुका है और सॉफ्ट हो चुकी है हरी मिर्च तो आपको जितना सॉफ्ट करना हो हरी मिर्च को तो आप उसी साब से इसको धक कर कुप कर सकते हैं तो फ्रेंस यहाँ पर इस अचार को मैंने एक बोल में निकाल लिया है इस पर हम डालेंगे लास्ट में नीबु का रस तो आधा नीबु का रस आप इस पर ने चोड़ दीजे और आप इसको फटाफट से लंच यह डिनर में रोटी पूरी पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं बहुत ही डिलिशिस लगता है अचार और आपको अगर आपके खाना बिल्कुल बोरिंग लग रहा हो बहुत ही टेस्टी लगती है आप इसको अपने घर में बना कर जरू ट्राइक कीजेगा कैसी लगी आपको रेसिपी लिक कर जरू बताइएगा रेसिपी अच्छी लगे तो प्लिज लाइक करें कॉमेंट करें सब्सक्राइब करें थैंकिऊ सो मॉच बा बाइ